भारतीय सशस्त्र बल सेना, भारतीय सेना, भारतीय वायु सेना, भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल भारत को दुश्मनों से सुरक्षित रखते हैं। हम में से बहुत से लोगों को उनकी जीत और उनके तर्कीय योगदान के बारे में पता होगा, पर आज मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बताऊंगी जिसे सुनकर आप Indian Army को पहले से दस गुना ज्यादा सम्मान की नज़रों से देखेंगे। हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं स्वागत करती हूं आप सभी का अपने चैनल buddy outlook पे। जो लोग मुझे पहली बार सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारतीय सेना का निर्माण सत्रह सौ छिहत्तर में ईस्ट इंडिया कंपनी ने कोलकाता में किया था। भारतीय सेना विश्व के सबसे पावरफुल सेनाओं में शुमार है। अभी भारत के पास करीब अड़तालीस करोड़ से भी ज्यादा का सैन्य बल है और छियालीस बिलियन अमेरिकन डॉलर का रक्षा बजट है। भारतीय सेना का बहुत गौरवान्वित इतिहास रहा है, चाहे दुश्मन को मात देने का या अपने देश को किसी आपदा परिस्थिति से निकालने का। भारत की रक्षा सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर भारत का राष्ट्रपति है, किंतु देश रक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी मंत्रिमंडल की है। वर्ष उन्नीस सौ छियालीस के पूर्व भारतीय रक्षा का पूरा नियंत्रण अंग्रेजों के हाथों में था। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का विभाजन होने पर भारत को पैंतालीस रेजिमेंट मिली, जिनमें ढाई लाख सैनिक थे। गोरखा फौज की छह रेजिमेंट, जिसमें लगभग पच्चीस हजार सैनिक थे, वह भी भारत को मिली। शेष गोरखा सैनिक ब्रिटिश सेना में सम्मिलित हो गए। ब्रिटिश सेना की अंतिम टुकड़ी सामरसेट लाइट इन्फेंट्री की पहली बटालियन हो गई और भारतीय भूमि से अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को स्वदेश रवाना हुई। कुछ अंग्रेज अफसर परामर्शक के रूप में कुछ समय तक भारत में रहे, लेकिन स्वतंत्रता के पहले क्षण से ही भारतीय सेना पूर्णतः भारतीयों के हाथ में आ गई थी। स्वतंत्रता के तुरंत पश्चात भारत सरकार ने भारतीय सेना के ढांचे में कई परिवर्तन किए। थल सेना, वायु सेना एवं नौसेना अपने अपने मुख्य सेना अध्यक्षों के अधीन आई।
ऊंचे ऊंचे पहाड़ों में लड़ने की महारत भारत के पास ही है। भारतीय सेना की ओर से हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर स्कूल दुनिया भर के सैनिकों को ट्रेनिंग देता है। अमेरिका, इंग्लैंड और रूस के विशेष सेना बल ने अफगानिस्तान पर आक्रमण करने से पहले इस ट्रेनिंग में हिस्सा लिया था। दुनिया की सबसे ऊंची रणभूमि काराकोरम का सियाचिन ग्लेशियर है। इसकी ऊंचाई समुद्र तल से पाँच हज़ार मीटर ऊपर है, जिसकी भारतीय सेना देखरेख करती है।
अक्सर मुझे याद आता है,
भारत और पाकिस्तान के बीच हुई लोंगेवाला की लड़ाई में सिर्फ दो भारतीय सेना के जवान ही शहीद हुए थे। इस लड़ाई पर मशहूर बॉलीवुड फिल्म border बनी है। लोंगेवाला की लड़ाई भारत और पाकिस्तान के बीच दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। इस लड़ाई में एक सौ बीस Indian Army के जवानों ने दो हज़ार पाकिस्तानी सेना के जवानों को घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया था। सबसे रोचक तथ्य यह है कि इस लड़ाई में Indian Army के पास सिर्फ एक जीप थी, जिस पर एम फोर्टी की राइफल लगी थी और दूसरी तरफ पाकिस्तानी सेना दो हज़ार की तादाद में टैंकों से लैस थी। Indian Army द्वारा चलाया गया ऑपरेशन राहत दो हज़ार तेरह अब तक का सबसे बड़ा लोगों को बचाने वाला मिशन था। ऑपरेशन राहत मिशन को भारतीय वायुसेना द्वारा चलाया गया था। इस मिशन का मुख्य लक्ष्य दो हज़ार तेरह में उत्तराखंड में आई बाढ़ से प्रभावित लोगों को बचाना था। ऑपरेशन राहत के पहले चरण में सत्रह जून दो हज़ार तेरह को बीस हज़ार लोगों को बाढ़ के क्षेत्र से सुरक्षित निकाला गया था, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड था। अगर पूरे एशिया की सबसे बड़ी एकेडमी की बात करें तो ये भारत में स्थित केरल की एझिमाला एकेडमी है। भारतीय सेना के पास घुड़सवार सेना की रेजिमेंट भी है। ऐसी रेजिमेंट दुनिया में सिर्फ तीन ही है। भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ युद्ध उस समय खत्म हो गया था जब पाकिस्तानी सेना के तिरानवे हजार जवानों ने Indian Army के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। दूसरे विश्व युद्ध के बाद यह सबसे बड़ा आत्मसमर्पण था जो पाकिस्तानी सेना द्वारा किया गया था। भारतीय सेना दुनिया भर में इसलिए भी जानी जाती है क्योंकि जब उन्नीस सौ सत्तर और उन्नीस सौ नब्बे में परमाणु परीक्षण किया तब इस बात की भनक दुनिया की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी सी आई ए को भी नहीं लगी थी। यह सी आई ए की अब तक की सबसे बड़ी असफलता है।
दुनिया भर में भारतीय सेना को शांति फैलाने के लिए भी जाना जाता है। यूनाइटेड नेशंस के शांति अभियान के तहत भारत दुनिया के किसी भी देश से सबसे बड़ी संख्या में जवानों को भेजता है। राष्ट्रपति की सुरक्षा में लगी सेना भारतीय सेना की सबसे पुरानी रेजिमेंट है, जो कि वर्तमान में राष्ट्रपति भवन में ही रहती है। यह सत्रह सौ तिहत्तर में स्थापित हुई थी। बेली ब्रिज दुनिया की सबसे ऊंची ब्रिज है, जो कि लद्दाख में द्रास और सुरु नदी के बीच स्थित है, जिसका निर्माण भारतीय सेना ने उन्नीस सौ बयासी में कराया था। जंगलों में लड़ने के मामले में भारतीय सेना को दुनिया में सबसे श्रेष्ठ सेना के तौर पर जाना जाता है। भारत की इस गुणवत्ता को जानने के लिए अमेरिका, ब्रिटेन और रूस जैसे देश अक्सर इस टुकड़ी का दौरा करते हैं। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि सचिन तेंदुलकर को भारतीय वायुसेना द्वारा कप्तान के रैंक से सम्मानित किया गया है। वहीं महेंद्र सिंह धोनी को सेना की ओर से लेफ्टिनेंट का पद प्राप्त है। स्वतंत्रता के बाद से भारत में किसी जाति, संप्रदाय, समुदाय, धर्म अथवा क्षेत्र के आधार पर कोई नई रेजिमेंट बनाने के बजाय एक ऐसा सैन्य बल खड़ा करने की नीति रही है जिसमें भारतीय इन्फेंट्री के तौर पर संपूर्ण देश का प्रतिनिधित्व हो। लेकिन मौजूदा समय में भी भारत में जाति एवं क्षेत्र पर आधारित अनेक रेजिमेंट हैं, जैसे गोरखा, डोगरा, गढ़वाल, जाट, मद्रास, असम आदि। तो आइए जानते हैं भारतीय सेना की उन प्रमुख रेजिमेंट और युद्ध में उनके उद्घोष के बारे में, जिससे दुश्मन खौफ खाता है। वीर वीरांगनाओं की भूमि गढ़वाल को देवभूमि के साथ साथ वीरभूमि होने का सौभाग्य भी हासिल है। गढ़वाल सैनिकों यानी गढ़वाल राइफल्स की वीरता और कर्तव्य परायणता की कहानियां पूरे दुनिया में मशहूर है। पहाड़ों से भी मजबूत हौसला, समंदर की लहरों को चीर देने की ताकत रखने वाले, दिन में चौदह घंटे सिर्फ युद्ध स्तर की तैयारी करने वाले, आंखों में उबाल मारता खून और देशभक्ति का कभी न खत्म होने वाला जुनून, यह है गढ़वाल राइफल्स।
जिसे देश की सबसे ताकतवर और तेज तर्रार सेना कहा जाता है। गढ़वाल राइफल्स शौर्य और पराक्रम का दूसरा नाम है। हर साल उत्तराखंड के हजारों जवान गढ़वाल राइफल्स का हिस्सा बनने के लिए टेस्ट देते हैं, लेकिन गढ़वाल राइफल्स का हिस्सा बनने का गौरव कुछ ही नौजवानों को मिलता है। गढ़वाल का सैन्य इतिहास साल अठारह सौ चौदह से अठारह सौ पंद्रह से शुरू हुआ। साल अठारह सौ चौदह में खलंगा युद्ध में गोरखा रेजिमेंटों के साथ गढ़वाली सैनिकों ने भी हिस्सा लिया था। इन सैनिकों की वीरता से प्रभावित होकर अंग्रेजों ने एक अलग रेजिमेंट की स्थापना की, जिसमें गढ़वाली लोग भर्ती हुए। गढ़वाल राइफल्स की स्थापना का श्रेय सूबेदार बलभद्र सिंह नेगी को जाता है, जिन्होंने साल अठारह सौ उन्यासी में हुए कंधार युद्ध में अद्भुत वीरता और क्षमता का परिचय दिया। इसके लिए उन्हें ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया था। Commander in chief field marshal F S Roberts ने कहा था कि एक कौम जो बलभद्र जैसा व्यक्ति पैदा कर सकती है, उसकी अपनी एक बटालियन होनी चाहिए। साल अठारह सौ छियासी में उन्होंने अलग गढ़वाली रेजिमेंट बनाने के लिए तत्कालीन वॉइसरॉय लॉर्ड डफरिन को लेटर लिखा। इस तरह चार नवंबर अठारह सौ सत्तासी को गढ़वाल के कालो डांडा में गढ़वाल पलटन का शुभारंभ हुआ। आज इस जगह को हम लैंसडाउन के नाम से जानते हैं, जहां गढ़वाल राइफल्स का रेजिमेंटल सेंटर है। गढ़वाल राइफल्स का ध्येय वाक्य युद्धाय कृत निश्चय है। इस रेजिमेंट का उद्घोष है जय बद्री विशाल लाल। कहा भी जाता है कि इन वीर सपूतों पर हमेशा बाबा बद्रीनाथ अपनी कृपा बरसाते हैं, अर्थात वो ही इस रेजिमेंट के रक्षक कहे जाते हैं। गढ़वाल को कभी मुगल हरा नहीं पाए और हर बार उन्हें नुकसान उठाकर वापस लौटना पड़ा था। गौरवशाली सैन्य परंपरा, पराक्रम व भारत भूमि के लिए मर मिटने का जज्बा, यही है भारतीय सेना की सबसे पुरानी कुमाऊं रेजिमेंट की पहचान। अठारह सौ तेरह में जिस रेजिमेंट की नींव रखी गई, उसे आज़ादी के बाद कुमाऊं रेजिमेंट कहा गया। कुमाऊं रेजिमेंट में अभी उन्नीस बटालियन हैं और उन्नीस सौ सत्तर के बाद से इसे कुमाऊं एंड नागा रेजिमेंट के नाम से जाना जाता है। कुमाऊं नागा रेजिमेंट का गौरवशाली इतिहास स्वर्णिम अक्षरों में दर्ज है। देश को पहला परमवीर चक्र दिलाने एवं तीन थल सेना अध्यक्ष देने सहित तमाम उपलब्धियां रेजिमेंट के नाम हैं। चीन पर भारत के इकलौते आक्रमण का श्रेय भी कुमाऊं रेजिमेंट को ही जाता है।
कुमाऊं रेजिमेंट ने रानीखेत में नागा रेजिमेंट को खड़ा कर नागालैंड वासियों का दिल भी जीता। कहा जाता है कि कुमाऊं रेजिमेंट की उत्पत्ति हैदराबाद में सत्रह सौ अठासी में नवाब सलामत खान की रेजिमेंट के रूप में हुई। सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इसे the Kumaon regiment का नाम दिया गया और रानीखेत में कुमाऊं रेजिमेंट सेंटर की स्थापना हुई। पराक्रमो विजयते कुमाऊं रेजिमेंट का आदर्श वाक्य है। इसका युद्ध घोष कालिका माता की जय, बजरंग बली की जय और दादा किशन की जय है। स्वतंत्रता के बाद भारत के लिए पहली लड़ाई कुमाऊं रेजिमेंट ने लड़ी थी। भारत पाक युद्ध में उन्नीस सौ सैंतालीस की शुरुआत में कुमाऊं रेजिमेंट के दो बटालियनों को रक्षा के लिए कश्मीर भेजा गया था तथा परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले पहले वीर सैनिक चार बटालियन कुमाऊं रेजिमेंट के श्री मेजर सोमनाथ शर्मा थे। मद्रास रेजिमेंट भारतीय सेना की सबसे पुरानी इन्फेंट्री रेजिमेंटों में से एक है। इसकी स्थापना सत्रह सौ अट्ठावन में हुई थी तथा इसका मुख्यालय वेलिंगटन ऊटी तमिलनाडु में है। इस रेजिमेंट के अधिकांश सैनिकों का संबंध तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश जैसे दक्षिण भारतीय राज्यों से होता है एवं कन्नड़, तमिल, तेलुगु एवं मलयालम भाषियों को वरीयता दी जाती है।
ऐ मेरी ज़मीं अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे।
लेकिन रेजिमेंट के अधिकारी के रूप में किसी भी राज्य के निवासी की नियुक्ति हो सकती है। पंजाब रेजिमेंट की स्थापना सत्रह सौ इकसठ में हुई थी तथा इसका मुख्यालय रामगढ़ कैंट झारखंड में है। पंजाब रेजिमेंट भारतीय सेना की उन सबसे पुरानी रेजिमेंट में से एक है जो अभी भी सेवारत है और इसने विभिन्न लड़ाइयों व युद्धों में भाग लिया है तथा अनेक सम्मान प्राप्त किए हैं। इस रेजिमेंट में मुख्य रूप से पंजाब, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के सिख एवं डोगरा जाति के लोगों की भर्ती की जाती है, जबकि दो बटालियन में अन्य जाति के लोगों की भी भर्ती की जाती है। मराठा लाइट इन्फेंट्री की स्थापना सत्रह सौ अड़सठ में हुई थी तथा इसका मुख्यालय बेलगाम कर्नाटक में है। इस रेजिमेंट में मूल रूप से महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के कूर्ग क्षेत्र के मराठी भाषी लोगों की भर्ती की जाती है। अतः इस रेजिमेंट के सैनिकों को गणपत भी कहा जाता है, क्योंकि ये लोग भगवान गणेश की पूजा धूमधाम से करते हैं।
ना सका आबाद रहे गांव मेरा जहां लौट के वापस जा ना सका।
Rajputana Rifles की स्थापना सत्रह सौ पचहत्तर में हुई थी तथा इसका मुख्यालय Delhi Cantt में है। Rajputana Rifles भारतीय सेना की सबसे पुरानी राइफल रेजिमेंट है। इस रेजिमेंट में सैनिक के रूप में मूल रूप से राजस्थान एवं मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों के राजपूतों की भर्ती की जाती है। स्वतंत्रता प्राप्ति से अब तक यह रेजिमेंट पाकिस्तान के विरुद्ध अनेक लड़ाइयों में हिस्सा ले चुकी है।
तेरी मिट्टी में मिल जावां, गुल बन के मैं खिल जावां, इतनी सी है दिल की आरज़ू।
राजपूत रेजिमेंट की स्थापना सत्रह सौ अठहत्तर में हुई थी तथा इसका मुख्यालय Fatehgarh, Uttar Pradesh में है।
तेरी नदियों में बह जावां, तेरे खेतों में लहरावां, इतनी सी है दिल की आरज़ू।
इस रेजिमेंट में राजपूत, गुज्जर, ब्राह्मण, बंगाली, मुस्लिम, जाट, अहीर, सिख और डोगरा जाति के लोगों की भर्ती की जाती है।
ओ हीर मेरी तू हंसती रहे, तेरी आंख घड़ी भर नम ना हो।
जाट रेजिमेंट की स्थापना सत्रह सौ पचानवे में हुई थी तथा इसका मुख्यालय बरेली, उत्तर प्रदेश में है।
मैं मरता था जिस मुखड़े पे, कभी उसका उजाला कम ना हो।
जाट रेजिमेंट भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री रेजिमेंट है और भारत में सबसे पुरानी और सबसे अधिक प्राप्त करने वाली रेजिमेंट में से एक है। सन अठारह सौ उनचालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच यह रेजिमेंट इकतालीस युद्ध सम्मान प्राप्त कर चुकी है। इस रेजिमेंट में मुख्यतः पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली के हिंदू जाटों की भर्ती की जाती है।
में बह जावां, तेरी फसलों में लहरावां,
महार रेजिमेंट की स्थापना अठारह सौ पंद्रह में हुई थी तथा इसका मुख्यालय सोगौड़, मध्य प्रदेश में है। महार रेजिमेंट भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री रेजिमेंट है। इस रेजिमेंट में मुख्यतः महाराष्ट्र के महार जाति के लोगों की भर्ती की जाती है। गोरखा रेजिमेंट की स्थापना अठारह सौ पंद्रह में हुई थी। इस रेजिमेंट के विभिन्न भागों का अलग अलग मुख्यालय है। गोरखा रेजिमेंट में मूल रूप से नेपाली मूल के गोरखा लोगों को शामिल किया जाता है। वर्तमान समय में इस रेजिमेंट के ग्यारह भाग हैं, जिन्हें first Gorkha regiment, second Gorkha regiment, third Gorkha regiment आदि नामों से जाना जाता है। सिख रेजिमेंट की स्थापना अठारह सौ छियालीस में हुई थी तथा इसका मुख्यालय रामगढ़ कैंट, झारखंड में है। सिख रेजिमेंट अपने अधिकांश सिपाही एवं अधिकारी सिख समुदाय से भर्ती करता है।
डोगरा रेजिमेंट की स्थापना अठारह सौ सतहत्तर में हुई थी तथा इसका मुख्यालय फैजाबाद, उत्तर प्रदेश में है। यह भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री यूनिट है जो सत्रहवीं डोगरा रेजिमेंट के रूप में पूर्ववर्ती ब्रिटिश भारतीय सेना का एक भाग थी। यह रेजिमेंट जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब के पहाड़ी क्षेत्रों के डोगरा लोगों को भर्ती करती है। Assam Regiment की स्थापना उन्नीस सौ इकतालीस में हुई थी तथा इसका मुख्यालय Happy Valley Shillong, Meghalaya में है। Assam Regiment भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री रेजिमेंट है। इस रेजिमेंट में मुख्य रूप से उत्तर पूर्वी भारत के सात राज्यों के लोगों की भर्ती की जाती है। बिहार रेजिमेंट की स्थापना उन्नीस सौ इकतालीस में हुई थी तथा इसका मुख्यालय दानापुर, बिहार में है। बिहार रेजिमेंट भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री रेजिमेंट है। इस रेजिमेंट का मुख्यालय दानापुर छावनी भारत की सब, दूसरी सबसे पुरानी छावनी है। इस रेजिमेंट में सैनिक के रूप में बिहार, झारखंड, उड़ीसा, गुजरात और महाराष्ट्र के लोगों की भर्ती की जाती है।
ओ यार मेरे चौपालों में वो धूम धड़ाके होने दे, तू गलियों में जगराते कर, मैं सोया हूँ मुझे सोने दे। ओ देश मेरे तू जीता रहे, तूने शेर के बच्चे पाले, एक लाल हुआ बलिदान तो क्या सौ लाल तेरे रखवाले हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपने नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर से एक इंटरेस्टिंग टॉपिक को डिस्कस करूंगी। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करिए। Till then do take care of yourself. Bye bye.